हेलो, कैसे हो आप सब। अच्छा, पहले आप लोग ये रिकॉर्डिंग सुन लो, उसके बाद में करेंगे कुछ बातें। और ये जो अलका है ना, इसकी भी ज़िंदगी की कुछ काली सच्चाइयाँ आपके सामने आज मैं लेकर आऊँगी। शायद बहुत सारे लोगों को पता होगा और बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा, तो वो सारी आज इसकी चीज़ें एक्सपोज होगी। पहले आप लोग ये वॉइस सुन लो।
बात मत करो, बात मत करो, नहीं तो सामने छोड़ूंगी नहीं, समझी क्या? समझ में आया क्या? समझ में आया? समझ में आया क्या? नहीं समझ में आया? अभी मेरे पति को मैसूर भेज रही है, शर्म करो, अपने पति को लेके जाओ मैसूर, जाओ उस औरत के पास। अरे रहने दे भाई, तू मेरे बीच में मत पड़ भाई, मत पड़, हाथ जोड़ी हूँ, पैर जोड़ रही हूँ भाई, मत पड़, मत पड़, तू सबके घर में पड़ती है, मत पड़, मैं बोल रही हूँ ना, मत पड़। अगर असली औरत है ना तो ब्लॉक मार दे ये नंबर, अभी तक बीच में पड़ रही है। दीदी मान के मैंने भी बताया था, लेकिन तूने क्या किया? बताया क्या सच? बताया सच? नहीं बताया ना, नहीं बताया ना। मेरा जिंदगी बर्बाद होते हुए खुश है ना तुम? कोई इज्जत नहीं किसी के लिए, इससे ज्यादा बर्बादी हम नहीं देखी है मैंने। हाँ ठीक है, वही मैं चाहती हूँ, प्रूफ करो ना सच हो तो। ब्लैकमेलिंग, अरे रहने दो यार, ब्लैकमेलिंग तो खुद कर रहे हो तुम लोग, मेरे साथ ब्लैकमेलिंग कर रहे हो। सब कुछ सच मालूम होने के बाद भी कि मैसूर बुलाई है, उसके बाद भी मेरे को नहीं बताया। रहने दो यार, मत करो बात। अरे रहने दो भाई, जो करना है ये करने दो, मत बोलो कि ये मत करो।
एक सेकंड, क्या साबित करना है?
अरे तो दिखाया क्यों नहीं उस दिन की रिकॉर्डिंग पड़ी है।
नहीं नहीं, एक सेकंड, एक सेकंड। मनीषा ये कह रही है कि तुमको ये पता था कि मुझे मैसूर मिलना है, तुमने ये बात मनीषा को क्यों नहीं बताई?
यही सेम सेम तुम भी सुनो ना अलका जी, अरे एक मिनट अलका जी, आपको बता रही हूँ, आपकी बहुत बड़ी गलती है इसमें, क्योंकि आप दोनों गलत काम करने वाले इंसान को आप बचा रही हैं।
तो बवाल नहीं हो तो तुम उसका मतलब तुम मेरे को और उसको बचा रही हो, मनीषा के अगेंस्ट काम कर रही हो तुम।
एक 24 साल की लड़की जो बिल्कुल मासूम है, उसके साथ आप धोखा कर रही हैं। रहने दीजिए, आपको सब मालूम था, आपने मुझे कॉल किया था, आपने बोला था, आपने मुझे कॉल किया था, आपने बोला था कि बात नहीं हुई है, आपने बोला था कि सचिन कहाँ है बेटा, बात नहीं हुई है हमारी। अरे रहने दो, अभी तो बोल रही हूँ मैसूर पता है कितना, अभी इसी में झूठ बोलोगे यार। हाँ दीवार में सर ही मार लो, वो सही रहेगा, बात मत करो, क्योंकि आप बहुत गलत कर रही हो, एक औरत का जिंदगी बर्बाद कर रही हो यार आप। यार आप बर्बाद कर रही हो, जब आपको सच पता है। आप जिस दिन रो रही थी ना, जिस दिन रोने वाली लग रही थी कि अरे मनीषा तुम्हारा घर बर्बाद हो जाएगा, तुम माफी मांगोगी, तुमको माफी मांगना पड़ेगा।
और बार बार
सुनो आप तो माफी, अरे मुझे तो सच में पता है, कल तक ना मुझे आप पे दया आ रही थी कि यार आपको पता नहीं होगा कोई बात, लेकिन आपको सब कुछ पता था। और सबसे पहली बात कि आप नेहा की चमची हो, सुन लो, मैं कान खोल के सुन लो, कान खोल के सुन लो कि नेहा की चमची हो ना, तो नेहा की चमची बन के रहो। जितने उसके चमचे थे ना सब सामने आ गए। वो ऐसी औरत है गिड़गिड़ा के फंसा सकती है, और आपको भी फंसाई है वो गिरा के। मुझे कुछ नहीं सुनाई दे रहा है। अगर अगर अब सुन लो भाई, अगर अब कोई भी इस इंसान से बात कर लिया, चीर के रख दूंगी मैं, साफ चीर दूंगी। सुनाना होगा ना सुना देना, सुनो ना, हमको बदनाम करना होगा ना कर लेना, यूट्यूब पे सोशल मीडिया पे कर लेना, मुझे डर नहीं लगा। इससे ज्यादा मेरी जिंदगी बर्बाद नहीं हो सकता, इससे ज्यादा नहीं। तुम लोग सब मिल के धोखा दियो, सब जाओगे जेल, सबको जाना पड़ेगा। हाँ जाओ ना भाई, क्यों बात कर रही हो? जब सच हो तो क्यों बात कर रही है, क्यों बात कर रही है, क्यों समझा रही है कि कदम मत बढ़ाओ आगे?
पहले ही
जब सच आ रहा है तो क्यों पैर खींच रही है तुम भाई?
उस समय तो तीनों के लाइफ में बुला रही थी।
क्यों खींच रही है, क्यों खींच रही है पैर, क्यों खींच रही है? हाँ नहीं नहीं, अलका जी, अलका जी, आज तक अभी तक आपको दीदी बोले थे ना, अलका जी आप सुनिए मेरी बात, हमको केस, अरे उठवा लो ना, उठवा कि हम बच के मनीषा को जेल में जाएंगे।
नहीं नहीं, केस की धमकी दे रही है तुमको। अपनी इसकी बहन, सगी बहन कोई आईएएस है, उसका धमकी देती है।
रहने दे, पूरा दुनिया को पता है कौन गलत है, शर्म कर लो भाई औरत के नाम पे। अरे यार रहने दो, बस बस बस, तुमने धोखा दिया है एक औरत को, तुमने भी।
तो सुना आप लोगों ने ये वॉइस, इसके अंदर देखो कि वो बोल क्या रही है, वो औरत को शर्म नहीं आ रही है जो नेहा की चमची दल्ली बनी हुई है और बोल रही है मैं नेहा को सपोर्ट नहीं करती हूँ। अच्छा, ये वॉइस लगा के मनीषा ने वीडियो डाली और फौरन ये लाइव आके बैठ गई अपने आप को क्लियर करने के लिए, अच्छी बताने के लिए। और घटिया औरत वहाँ पे बैठ के धमकियाँ दे रही है कि मैं एमएलए के पास जाऊंगी, मैं एमपी के पास जाऊंगी, मैं ये करूंगी, मैं वो करूंगी। और फिर बाद में बोल रही है कि प्रूफ है, मैं प्रूफ लगाऊंगी। वो दिन भी लाइव में ये औरत ने बोली कि मैं प्रूफ लगाऊंगी, अभी आवाज़ सही नहीं आ रही है, लेकिन इसने कोई प्रूफ नहीं लगाई। और ये बोल रही है मैं नेहा को सपोर्ट नहीं कर रही हूँ, और बाकायदा ये नेहा को सपोर्ट कर रही है, पहले दिन से ये नेहा को सपोर्ट कर रही है। इसके डायलॉग क्या होते हैं कि नहीं नेहा गलत है, मैं तो उसको सपोर्ट नहीं करती हूँ, लेकिन फुल सपोर्ट में है ये नेहा के। अगर कि ये नेहा के सपोर्ट में नहीं है तो नेहा इसकी लाइफ की कम्युनिटी क्यों कर रही है? अब वो बोलती क्या है कि मुझे उसके भाई के ऊपर तरस आया था। भाई वो चैनल उसके भाई का थोड़ी ना है, वो चैनल तो नेहा का है, नेहा लगा रही है कम्युनिटी। बाकायदा नेहा और ये डिस्कस करते हैं, उसके बाद में लाइव लगती है। जैसे ही इसकी लाइव लगती है वैसे ही नेहा इसकी लाइवों को कम्युनिटी करती है, इसके वीडियो को कम्युनिटी करती है। और इन लोगों को शर्म नहीं आ रही है झूठ बोलते हुए। ये घटिया औरत को शर्म नहीं आ रही है, तू एक गलत औरत को, एक गिरी हुई औरत को सपोर्ट कर रही है और यहाँ पे आके बोल रही है कि मैं सपोर्ट नहीं कर रही हूँ। तू बार बार उसको क्या बोल रही है, दम है तो ये करके दिखा, दम है तो आके दिखा, तेरे में दम है ना तो ऑन करके दिखा कि तू नेहा की दलील है, दल्ली दलाली कर रही है तू उसकी। शर्म नहीं आ रही है बताओ ये औरत को। और ये उससे उसको मैसूर में मिलवा रही है। भाई ये देख लो, ये ऐसी दलालनियां औरतें होती है जो दूसरों के घर खराब करती है। ये सचिन को नेहा से मिलवाने में लगी हुई है कि जाके उससे मिल लो। और जब मनीषा बोल रही है कि मुझे क्यों नहीं बताया, तो बोल रही है कि हंगामा ना हो जाए इसके लिए। अरे लख दी लानत है तेरे ऐसी औरत के ऊपर, जो एक औरत का घर खराब करने के लिए तू इतने ज्यादा वहां पे मतलब ताकत लगा रही है। तुझे शर्म आनी चाहिए, डूब के मर जाना चाहिए। क्या ऊपर वाले ने तेरे आगे बेटी नहीं दिया है? हाँ, कि तेरी बेटी के साथ में मनीषा की तरह होगा तो क्या करेंगी फिर? और आप लोगों को ज़्यादा हैरत करने की कोई ज़रूरत नहीं है कि ये औरत गलत को क्यों सपोर्ट कर रही है, क्यों दलाली कर रही है। और सभी के मुंह से आप लोगों ने सुना होगा कि ये औरत हमेशा ही गलत को सपोर्ट करती है और ये जिसके भी पड्डे में पड़ती है ना उसको डुबा के ही रहती है। पहली बात तो इसको ज़रूरत क्या है किसी के पड्डे में पड़ने की? तू नेहा की रिश्तेदार है, तू सचिन की है, तू मनीषा की सौतन बनना चाहती है, क्या चाहती है तू? तू तेरा घर देखना, तेरे काम से काम रख। हाँ, तू सचिन को कॉल कर रही है, मैसेज कर रही है, उससे उसको मिलवा रही है, तू जाके उससे बात कर रही है, नेहा से बात कर रही है, उससे कम्युनिटियाँ करवा रही है। शर्म कर ले शर्म, डूब के मर जा बेशर्म औरत। और मैं सारी ऑडियंस से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि बिल्कुल भी ये औरत की कोई भी बात के ऊपर विश्वास मत करना, कोई भी बात के ऊपर इसके विश्वास करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि साफ नज़र आ रहा है कि ये है ना वो नेहा की दलाल है, ये दल्ली है उसकी, और उसको ये फुल सपोर्ट कर रही है। और ये उसके सपोर्ट में होने के बावजूद बोल रही है मैं सपोर्ट नहीं कर रही हूँ। इतनी बड़ी तो ये फट्टू है कि ये और नहीं कर रही है कि मैं सपोर्ट कर रही हूँ, घटिया औरत। और ऐसी औरतें ही सपोर्ट करती है ऐसी घटिया औरतों को। इसकी सच्चाई ये है कि ये औरत है ना खुद ही डिवोर्स शुदा है और इसका ये लव मैरिज है जिसके साथ में ये रह रही है, और इसने है ना डिवोर्स भी इसीलिए लिए। जिस तरह से नेहा कर रही है ना उसी तरह से ये औरत ने अपनी जिंदगी में की है, इसीलिए ये गलत को सपोर्ट कर रही है। ये नेहा में अपने आप को देखती है। ये औरत ने भी किसी का घर खराब की है। जो इसका हस्बैंड था ना पहला, उसका घर खराब करके लव लपाटा करके अब इस हस्बैंड के साथ में बैठी हुई है। तो आप लोग खुद बताओ कोई शरीफ औरत किसको सपोर्ट करेंगी? मनीषा जैसी औरत को ना, और जो घटिया औरत गिरी हुई रहेंगी वही नेहा जैसी औरत को सपोर्ट करेंगी। तो ये बराबर अपनी कॉपी को सपोर्ट कर रही है घटिया औरत। और देखो भाई बाकायदा ये मनीषा को किस तरह से धमकी दे रही है, किस तरह से गलत सलत बोल रही है। मैंने नहीं सुनी कि कोई भी मनीषा को गलत बोल रहा है, लेकिन ये औरत बाकायदा उसको गलत बोल रही है। अरे भाई कितने दे दिए, कितने लाख दे दिए तुझे नेहा ने, हाँ अपनी तरफ से भौंकवाने के लिए। जरूर इसने कुछ ना कुछ तो ली है नेहा से, उसने इसको लाखों की लगता है कुछ ना कुछ ऑफर दी है कि तू बैठ के ना मेरे लिए भौंक, झूठ को सच्ची साबित करने में लगी रहे, मैं तुझे इतना इतना दूंगी। मुंह से ही बिकाऊ दिखती है घटिया औरत। और ये मनीषा ने ना बहुत अच्छा जवाब दिए, इसको शुरू से ही ऐसे ही रहना चाहिए था।
अगर के मनीषा शुरू से ही ऐसे ही रहती ना, तो ये नेहा जैसी जो बदचलन औरतें हैं ना, ये कभी भी इसके हस्बैंड की जिंदगी में नहीं आती। इसको चाहिए कि लोगों की ना जबान खींच के उनके गले में लपेट दे। और ऐसी जो ये अलका जैसी औरतें हैं ना, इनका हाथ पकड़ के पीछे बाजू मरोड़े और इनके पिछवाड़े पे लात मार के निकाल दे अपनी जिंदगी से और अपने घरों से। अब इसको चाहिए कि ये खुद के लिए खड़ी हो, क्योंकि जब तक के इंसान खुद खुद के लिए नहीं खड़े होता है ना, उसके लिए दूसरा नहीं खड़े हो सकता। कोई कितने दिन इसके लिए बोल लेगा और कोई कितनों से लड़ लेगा। इसको चाहिए कि अपने हस्बैंड को अपने काबू में रखे और इन जैसी दो टके की औरतों को लात मार के निकाले अपने हस्बैंड की जिंदगी से। और अब इसके पास में वाईटी की फैमिली है जो इसको सपोर्ट कर रही है, तो इसको बिल्कुल भी डरने की या चुप रहने की ज़रूरत नहीं है। इसको चाहिए कि ऐसी घटिया औरतों को अपने हस्बैंड से दूर रखे और अपने हस्बैंड के ऊपर भी पूरी पूरी नज़र रखे, क्योंकि वो भी दूध का दूल्हा नहीं है। अब बताओ कि यहाँ पे वो उसको तो पूछ ही रही है ना कि तुमने मुझे सच क्यों नहीं बताया, लेकिन वहाँ पे सचिन की भी गलती है ना, उसने क्यों नहीं बताया अपनी बीवी को, उसको भी बताना चाहिए था। और हो सकता है बताया होगा तभी ये कॉल पे बात हो रही है। बाकी ये अलका के थ्रू है ना, ये घटिया औरत है ना, सचिन को अप्रोच कर रही है उससे कॉल पे बात करवाने के लिए, मिलवाने के लिए। इन लोगों की पूरी पूरी प्लानिंग ये चल रही है कि किसी भी तरह से मनीषा का डिवोर्स करवाया जाए और पता नहीं नेहा को इससे शादी करना है या सिर्फ इसका डिवोर्स करवा के इसको मतलब बर्बाद करना है। अब इनकी प्लानिंग के अंदर ऐसा क्या है वो समझ नहीं आ रहा है। या सचिन को नेहा के पास में भिजवाना है और फिर नेहा कुछ ना कुछ एलिगेशन लगा के इसको अंदर करवा देंगी, जैसे आर वाला एलिगेशन लगा दे, झूठी झूठी कहानियां बना के, या अपने ऊपर खुद ही ले ले उसको और फिर बोल दे ये मेरे साथ में ज़बरदस्ती कर रहा है, और कोई ऐसा वीडियो वीडियो एडिट करके बना के और सचिन को अच्छा खासा फंसा दे। तो ये सारी प्लानिंग भी इनकी हो सकती है। तो मनीषा को चाहिए कि थोड़ा अवेयर रहे और अपने हस्बैंड को किसी से भी इन जैसी घटिया औरतों से मिलने ना दे। आप लोगों को क्या लगता है, क्या इन लोग ऐसी कोई प्लानिंग नहीं कर सकते? इस तरह से मनीषा की ज़िंदगी ख़राब नहीं कर सकते? भाई कैसी डायन औरतें हैं, खुद औरत होके, खुद शादीशुदा होके, खुद बेटियों की माँ होके दूसरों की बेटियों की ज़िंदगी ख़राब करना, दूसरे की बीवी की ज़िंदगी ख़राब करना, शादी तोड़ना, सच में ऐसी औरतों को तो मैं बोलती हूँ ना, समाज से निकाल देना चाहिए, इनको समाज से बेदखल कर देना चाहिए। बहुत ज़्यादा गिरी हुई और घटिया औरतें हैं ये।
बाकी मनीषा के लिए वेल डन, बहुत अच्छा तुमने इसको मुंह तोड़ जवाब दिया है। कभी किसी की सुनने की ज़रूरत नहीं है, अपना हक अगर मांग के ना मिले ना तो छीन के लो, छीन के भी ना मिले ना और अपने वाले की गलती हो, जैसे अगर तुम्हारे हस्बैंड की गलती हो ना तो फिर ऐसे आदमी से अलग ही हो जाने में तुम्हारी भलाई है। लेकिन यहाँ पे गलती तुम्हारे हस्बैंड की कम और इन जैसी जो दल्ली औरतें हैं ना इनकी ज़्यादा नज़र आ रही है, तो इनको है ना मुंह तोड़ जवाब दो और इनको इनकी औकात बताओ। तो आप सबकी क्या राय है प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना, और वीडियो पसंद आएंगी तो वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।